प्राय ऐसा देखने में आता है कि धान की रोपाई के बाद कुछ पौधे मर जाते हैं, या तो अधिक वर्षा की वजह से मर जाते हैं या उनको शोक लगता है, एक तरह का धक्का लगता है और कुछ पौधे हमारे मर जाते हैं और हमारी पैदावार में गिरावट आती है। तो किसान भाइयों को चाहिए कि रोपाई के लगभग आठ से दस दिन बाद खेत में चारों तरफ आप घूम के देख लें कि कहीं कुछ पौधे आपके नष्ट तो नहीं हो गए, मर तो नहीं गए, तो उनकी जगह पर नए स्वस्थ पौधे आप रोपित करें, यानी जो रिक्त स्थान है, खाली स्थान है, उसमें आप नए पौधे लगाएँ, जिससे कि समय पर उनमें कल्ले बने और आपको पैदावार अच्छी मिलेगी। किसान भाइयों, रोपाई के तुरंत बाद आप नील हरी शैवाल का भी प्रयोग कर सकते हैं। नील हरी शैवाल का एक टीका होता है, इसका हमारी धान की फसल को काफ़ी लाभ मिल जाता है। लगभग 20 से 25 किलोग्राम नाइट्रोजन की इससे उपलब्धता हमारे खेत में बढ़ जाती है। आपको ध्यान रखना है, ये आधा किलो का एक पैकेट होता है और उसमें 4-5 किलो आप मिट्टी मिला लें और प्रति एकड़ के हिसाब से इसका नील हरी शैवाल के टीके का प्रयोग करें। परंतु आपको ध्यान रखना होगा कि खेत में सात से आठ सेंटीमीटर कम से कम आपके पानी होना चाहिए और ये पानी शुरू के 10-15 दिन तक लगातार आपको खेत में बनाए रखना पड़ेगा। इससे हमारा जो, जो नील हरी शैवाल है उसका अंकुरण अच्छा होगा, उसकी बढ़वार अच्छी होगी। साथ ही आपको ये पानी लगातार आपको अपने खेत में बनाए रखना होगा, तभी ये हमारे नील हरी शैवाल जीवित रहेंगे और इससे हमारी नाइट्रोजन की बचत होती है। जल ही जीवन है। धान की फसल में जल का हमें सही से प्रयोग करना है, क्योंकि जल की भी लगातार कमी होती जा रही है। तो सबसे आसान तरीका यह है कि आप अपने खेतों में जब पानी लगाएं, जो भी पानी लगा रहे हैं, आमतौर पे पाँच सेंटीमीटर की गहराई की आप सिंचाई करते हैं, तो उस पानी को अच्छी तरह से इस्तेमाल होने दें, फिर दोबारा उसमें अधिक मात्रा में पानी खड़ा ना रखें। जब खेत आपका सूख जाए, यानी एकांतर सिंचाई इसको हम कहते हैं, जब आपका खेत सूख जाए, सूखने के बाद ही उसमें पानी लगाएं। और ध्यान रहे कि किसी भी अवस्था पर पानी की कमी नहीं होनी चाहिए, खास करके जब हमारे कल्ले बन रहे हों तो उस समय पानी पर्याप्त हमारी मिट्टी में होना चाहिए। और जब फूल बनने की अवस्था जो कि काफ़ी समय बाद आएगी, लेकिन उस समय भी पानी की हमारे खेत में कोई कमी नहीं होनी चाहिए।